नमस्कार दोस्तों आप सभी लोग का हमारे चाल में स्वागत है तो दोस्तों आज हम लोग बलाएंगे नारियल की बहुत ही बढ़िया और बहुत सुंदर मिठाई ये मिठाई आप बना करके मातारणी को भोग भी लगा सकते हैं और अगर 9 दिन का निवरात्री है या फिर च इसके नारिय निया के निया निकाल लिए इसका पूरा छिलका उतार लिया देख सकते हैं तो छिलका उताने के विधि भी आपको बताओँ के आतां गालाएंगे जल्त नतली nights और अगर आप चकु से उतार रहें तो बहुत लेट होगा और बहुत ज्यादा उसमें नारियल का यह निकल जाता है देखिए हमने एक नारियल को छीडने के लिए मातर पांच मेंट से भी कम समय लगता है अगर आप हमारे तरीके से इसका छीलका उतार देखिए पूरा हमने इसको पहले हम दूर लेंगे और इसको आप यहां पर देख सकते हैं कि इसको बढ़िया है अब इसको हम लोग मिक्सर जार्म डालेंगे या आपके पास जो सुद्दा हो बस इसको बारीक पीस लेना है तो अब इसमें हम दूर डालेंगे मैं यहां पर थोड़ा सा दूर डालेंगे कि बीना दूर डाले पिसेगा नहीं तो इसको हमने दूर डाल लिया है और इसको बारीक हम लोग पीसे यहां पर देख सकते हैं कि बिलकुल हमने इसको बारीक पीस करके तयार कर लिया है और एक तो इसको नारियल में हमने छोटी वाली चाय वाली ग्रास से एक अल्ण दूड यह अन्यश्त record पानी भी डालके इसको अप्चा कर चाहते करह द scorस्ष पर दैब। पेस्ट डूदूरो छाइथा गृड़ा करें सॉ Αंप्ट आई हैं वे उसे समय कर दोद को अच्छे से भून कर लिया और इसी नारियल के पेश्ट में हम इसको मिला दे रहा है और अब इसमें हम जो जो सामगी डाल रहे हैं आप देखते चाहिए तो इसमें हमने दूद का रबडी डाल दिया है इसमें आधा लिटर नवीज को दूद में बना सकते हैं अबर भी दूद में बना सकते हैं पर हम लोगे में इस समय फिलाल हमारे गर में गया है तो दूद और घी कमी नहीं है दोस्तों और यहां पर गाय का पिल्कुल अच्छा सा एक चमशम घी डाल रहे हैं तो इसी समय हमने इसमें घी डाल दिया है अब इसको थोड़ा हमें चल अब इसमें घी डाल रहे हैं तो यह नीचे लग जाएगा लगने के बाद आप जामते हैं कि जो चीज जल जाता है उसका स्वास बिल्कुल खराब हो जाता है तो इसको अब देर देर बूंते हैं कि मावा की तरह बिल्कुल चटक रहा है क्योंकि गाड़ा है और रहा है हमा अगर आपको और मिठा चाहिए तो और बढ़ा चकते हैं तो हलकी मिठा साली यह नारियल की भूब मिठाई बहुत बढ़िया बनती है दिपावली होली कभी भी आपना तो जब तक यह अच्छे से मिठाई का डोन अब बनने लगे जैसे गोल गोलम में बनाना है और आप इ दो सेब दे रहा हो मिठाई का दे करके और महरानी को दुर्गार जी को भोग लगाईए भगवान को अल्तम अरफ़ करिए इसके बाद पुदी प्रसाथ से रुख्या यहां पर इलाईची का पॉडर डाल देते हैं इलाईची हमने अच्छे से कूट के डाल दिया है अब इ इतना टेस्टी है कि अगर आप एक बार बनाएंगे लो तो हमारे तरीके से बार बार आप नारियल से मिठाई बना करके किसी भी समय आप इसको बना सकते हैं तो देखिए अब हमने हाथ में थोड़ा सब देशी घी लगा लिया और बस थोड़ा सा लेंगे और देशी घीर अब नहीं लगाना है आपको तो बीना घीके भी इसको आप गोल गोल राउंड राट बना दीजिए तो दोस्तों अब हमने नवरात्री के लिए इसको डाला है और बीच में हम आपको जो हम हेल्दी थाली बनाते हैं वह भी आपको बना करके बिल्कुल दिखाएंगे तो न इसे भी बना सकते हैं किसी फंक्सन भी बना सकते हैं या फिर पूजा पाठा के घर में हैं निवरात्री तब बना सकते हैं तो बिल्कुल बन करके बहुत इस्वादिश्ट बहुत बढ़ियां मात अरानी के लिए कच्छे नारियल का प्रसाद बन कर तयार है आप इसको लाइक करेगा कमेंट करेगा सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत बूलिएगा हमार चानल को तो हमों फिर मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार